तो श्रद्धा और आफताब के बीच पहले दोस्ती, फिर प्यार और इसके बाद इस रिश्ते में मनमुटाव हुआ जो मारपीट तक जा पहुंचा। बात इतनी आगे बढ़ी कि पुलिस तक भी शिकायत जा पहुंची। रिश्ते का मौका देते हुए शिकायत वापस ली गई। इसका दर्द दोस्तों को भी बतलाया गया और फिर एक दिन बात इतनी बढ़ गई कि मौत के घाट उतार दिया गया। श्रद्धा के प्यार की कहानी मुंबई से सटे वसई से शुरू होकर दिल्ली के Mehrauli में खत्म हो गई। श्रद्धा के प्यार में कई उतार चढ़ाव आए, कभी मार खाई तो मनाने पर मान भी गई। shraddha walker के साथ आफताब मारपीट करता था, ये नई बात नहीं थी, लेकिन 23 नवंबर 2020 को शायद आफताब ने मारपीट की सारी सीमा पार कर दी और इसी वजह से श्रद्धा को पुलिस स्टेशन जाना पड़ गया। श्रद्धा ने पुलिस को शिकायत की और बताया कि आफताब उसे गला दबाकर मारना चाहता था और काट कर फेंक देना चाहता था। श्रद्धा ने लिखा कि आफताब का परिवार ये जानता है कि मुझे आफताब मारता है और मेरी हत्या करना चाहता है। आफताब मुझे ब्लैकमेल कर रहा है और मारने की धमकी दे रहा है। आफताब का परिवार वीकेंड में हमसे मिलने आता है। मैं अब तक उसके साथ थी क्योंकि हम शादी करने वाले थे। आफताब के परिवार का आशीर्वाद उस पर है। मुझे कुछ भी चोट पहुंची तो जिम्मेदार आफताब है। तो श्रद्धा ने अपनी शिकायत में लिखा, मैं shraddha walker, उम्र 25 वर्ष, आफताब पूनावाला के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कराना चाहती हूँ। आफताब विजय विहार कॉम्प्लेक्स के रीगल अपार्टमेंट में रहता है, मुझे गालियां देता है और बेरहमी से मारता है। आफताब ने मेरी हत्या करने की कोशिश की और मुझे मारा। आज मेरा गला दबाकर हत्या करने की कोशिश की। उसने मुझे धमकाया, ब्लैकमेल किया और कहा कि मेरे टुकड़े टुकड़े कर फेंक देगा। आज छह महीने से आफताब मुझे मारता है, लेकिन मुझमें पुलिस में आकर शिकायत दर्ज कराने की हिम्मत नहीं हुई क्योंकि आफताब ने मेरी हत्या करने की धमकी दी है। आफताब के माँ-बाप को यह पता है कि आफताब मुझे मारता है और हत्या करने की कोशिश की। उन्हें यह भी पता है कि हम लिव इन रिलेशन में रहते हैं और सप्ताह के अंत में मिलने भी आते हैं। हम शादी करने वाले थे और आफताब के परिवार का आशीर्वाद भी मिला है, इसीलिए हम अब तक साथ रह रहे थे। आज के बाद मैं आफताब के साथ नहीं रहना चाहती। अगर मुझे किसी भी प्रकार की शारीरिक क्षति पहुंचती है तो ये माना जाए कि यह चोट आफताब ने पहुंचाई है, क्योंकि आफताब ने मुझे कहीं भी दिख जाने पर हत्या करने की धमकी देकर ब्लैकमेल करता रहा है। तो ये वो लेटर था जो श्रद्धा ने अपनी शिकायत में लिखा था।